दोस्तो एक सहर में एक बहुत ही गरीव मजदूर रहता था परन्तु वो दिल से बहुत अमीर था उसकी एक बहुत ही प्यारी बेटी थी जो अपने पीता को बहुत प्यार करती थी और पीता भी उसको अपनी जान से विजाजा प्यार करता था उसकी हर ख्वाइस पूरी करता था चाहिए उसे कितनी भी मेहनत मुझदूरी करनी पड़े धेरे धेरे दिन बीचते गई और बैटी भी जवान हो चुकी थी उसकी बैटी का बच्पन से डोक्टर बनने का सपना था और उसके पिता उसे होसला देते रहते था कि तुम बड़ी होकर एक दिन जरूर डोक्टर बनोगी बैटी ने बाहरवी कक्षा के एक्जाम दे दिये थे पिता हर रोज की भांती मजदूरी पर गई हुए थे बैटी का बाहरवी कक्षा का रिजल्ट आ गया और वो पूरे जिले में पर्थम स्तान पर रही जैसे ही उसके पिता स्याम को घर आई तो बैटी ने आते ही अपना रिजल्ट पिता को दिखाया ये जानकर पिता की खुशी का ठिकाना ही नहीं रहा उसने अपनी बैटी से बोला बैटी आज जो तु मांगेगी वो मैं लाके दूँँआ बोल तुम्हें क्या चाहिए बैटी बोली पापा मैंने आज बजार में दो हजार रुपे का एक बहुत ही सुन्दर सूट देखा था वो चाहिए पिता ने अपने सारे पैसे गीने तो तेन सो रुपे कम निकले लेकिन फिर वी जैसे तैसे करके बैटी को बिना बताई वो सूट ला दिया आज वो बाप और बैटी बहुत खुश थे लेकिन उसकी पतनी नराज थी उसकी पतनी ने पूछा कि आप इतने रुपे कहां से लाए हो तो मजदूर ने बताया कि मेरे पास पहले के कुछ पैसे एकठे की हुए थे थोड़े बहुत कम थे उतने का मैंने अपना खौन निकलवा दिया कुछ दिनों के बाद बैटी का मेडिकल कॉलेज में दाखिला भी हो गया प्रन्तु उसके लिए उन्हें दो लाख रुपे की आवस्कता थी अब पिता बहुत परिसान हुई कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर इतने पैसे कहां से ला आखिर कर उसके पिता ने किसी तरह फिर दो लाख रुपे का जुगाड कर दिया उसकी पतनी ने फिर पूछा कि आप इतने सारे रुपे कहां से लाए हो कहां से चोरी की है फिर मजदूर ने बताया कि जिसको मैंने खून दिया था उसके दोनों गुर्दे खराब हो चुके थे तो मैंने उसे अपना एक गुर्दा बेज दिया दिन बीतते गे बैटी का फाइनल एयर था मेडिकल कोलेज में आज सभी बहुत खुश थे कि उनकी बैटी डोक्टर बनके घर हाईगी लेकिन बैटी की जगए बैटी की लास घर पहुंचे बैटी ने खुद खुशी कर ले थी क्योंकि उसका आशिक जिससे वो प्यार करती थी वो उसे दोका दे चुका था ये जानकर पिता ने मोके बर ही दम तोड़ दिया तो दोस्तो आपकी नजर में असल में दोका किसे मिला बैटी को या उसके पिता को दोस्तो प्यार करना कोई बुरी बात नहीं है लेकि इस इसक के चकर में अपने पहले प्यार याने की अपने माता पिता के प्यार को कभी ना बलाए दोस्तो आज की हमारी के स्टोरी आपको कैसे लगी कोमेंट में अपने डाए जरूर दे